हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बेक टो और हुटूप चानल, आज हम देखने वाले हैं RCC रेटेनिंग वाल, आपको जो यह आगे दिख रहा है, पूरा RCC में के वाला रेटेनिंग वाल है, इसके टोटल लंबाई 28 फीट है, और हमने जो यहाँ पे हैट लेए वाला है, 8 फीट ल बनाया जाता है, अगर हम ब्रिक में यहाँ पे वाल बनाती तो क्या होता था, जो हमारे प्लोट के बैक साइड पे नाला है, नाले में के पानी जो है, पूरा लिक होके हमारे पार्किंग एरिया में आने के बहुत ज़्यादा चांसिस रहते है, अगर फ्यूचर में पानी क्लिक होके अंदर आता है, तो उसे हम कुछ भी नहीं कर सकते है, इसलिए जब हमारा कंस्ट्रक्शन चालो होता है, तभी इस तरह से RCC में आगर वाल लेते हैं, तो बहुत फ्यूचर के लिए सेफ्टी बन जाता है, और बार-बार काम करने के भी चरूरत नहीं होती है, यह इसमें जो हरिज़न्टल बार यूज के वाला है, वह भी 10 mm के है, और स्पेसिंग बेट्विन टू बार जो आते हैं, इसमें 6 इंचेस ले वाला है, और यह जो वाल दिखरा है, टोटल 8 फिट है इसकी, पूरा एक ही दिन में इतना बड़ा वाल कंस्टक के वाला नहीं है, इसमें हम जो है, तीन स्टेप में बनाया था, सबसे पहले हम ले थे, दो या दाए फिट में पहले दिन भरा था, उसके बाद सेकंड स्टेप, उसके बाद स्टेप, तीन स्टेप में यह पूरा आटफिट वाल को हमने भरा है, इससे क्या होता है, कि काम करने में आसानी होत वर अगर हम एकaja दिन में इतना बड़ा सा ओ North प्विट का बरते तो क्या होता है कि concrete के pressure से निचे का जो हमारा सेंट्रींग होता है के सवर नीचे का जो shuttering होता है shuttering लिके अर्फिज होने के बहुत स्वेंड़ी होता है कैसे यदे जब आप RCC में पूरा वाल कंस्ट्रक्ट करते हैं तो step by step में करना बहुत safety होता है हमें यहाँ पेचे से safety की जरूरत थी इसलिए हम only back side पे RCC में पूरा वाल लिये वाला है और बागी दोनों side में पूरा brick में आने का आने वाला है यहाँ पे retaining wall हो चुगा है वाँ पे ground beam भी पूरा complete हो चुगा है और इस side पे अब ground beam आने वाला है अगर यहाँ पे back side पे अच्छा बड़ा सा नाला नहीं रहता तो यहाँ पे पूरा यह retaining wall लेने की जरूरत नहीं थी यह जो retaining wall होती है बोड टाइप के आती है हमने यहाँ पे इस तरह का retaining wall बनाया होला है नेक्स्ट टुडियो में हम देखने वाले जो different type के RCC retaining wall होती है वो किस किस तरह से होती है कुछ कुछ retaining wall जो होती है जो हमारा bottom होता है bottom में उसकी weight ज़्यादा होती है जैसे जैसे हम उपर आते है उपर उपर कम होती जाती है safety purpose के लिए उसे उस तरह से construct किया जाता है bottom में जो 2 या 2 feet तक उसकी जो total width होती है 2 feet होती है उसके उपर 1 feet होता है उसके उपर 9 inches होता है कुछ इस तरह से step में उसकी जो thickness होती है कम होती जाती है चलो मिलते है नेक्स टूडियो में इससे तरह से interesting जानकारे के लिए चैनल को like किजिए share किजिए और subscribe किजिए किजिए